अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहे हैं उसका नाम है कोमोक्सिक्लेव। इसका केमिकल फार्मूला भी कोमोक्सिक्लेव है और ये एक एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन है। मुख्तलिफ़ फार्मास्यूटिकल कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती हैं और ये और ये मेडिसिन मार्केट में मुख्तलिफ़ नाम से अवेलेबल है। आइए अब देखते हैं कि हम इसको किन किन पर्पज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले इसकी इंडिकेशन को देखते हैं। मुख्तलिफ़ तरह की इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि E N T infection, U T infection, skin और सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। आइए अब इसकी डोज़ देखते हैं। जो इसकी बच्चों में डोज़ है तीन से नौ माह के लिए और ढाई एम एल है। इसके अलावा जो इसकी नौ माह से दो साल के बच्चों में इसकी डोज़ है वो फाइव एम एल है। इसको हम पाँच से सात दिन के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा एक सस्पेंशन जिसकी स्ट्रेंथ थ्री वन टू है वो छः से बारह साल के बच्चों के लिए हम इस्तेमाल करते हैं और इसको दिन में तीन दफ़ा इस्तेमाल करते हैं। उसकी डोज़ फाइव एम एल है, जिसको हम सात से चौदह दिन के लिए इस्तेमाल करते हैं। आइए अब इसकी एडल्ट डोज देखते हैं। अगर इन्फेक्शन मामूली हो यानी माइल्ड इन्फेक्शन हो तो उसमें इसकी डोज़ 375 दिन में तीन दफ़ा या सिक्स टू फाइव दिन में दो दफ़ा इस्तेमाल करते हैं। इसको सात से चौदह दिन के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। जबकि अगर इन्फेक्शन सीवियर हो तो इसकी डोज़ वन थाउज़ेंड एम जी दिन में दो दफ़ा इस्तेमाल करते हैं और इसको भी हम पेशेंट की कंडीशन के मुताबिक सात से चौदह दिन के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये इसकी डोज़ थी। इसके अलावा इसको इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें।
आइए अब इसके side Effects देखते हैं। जो इसके कॉमन side Effect हैं उनमें हेपेटाइटिस, स्टीफन जॉनसन सिंड्रोम, ये एक स्किन की डिजीज़ होती है, डिजीनेस, हेडेक, कन्वल्जन और बच्चों में जो मोस्ट कॉमन डिजीज़ है वो टीथ के ऊपर स्टेनिंग हो जाती है, यानी टीथ के ऊपर सस्पेंशन की एक तह जम जाती है। इसके अलावा हाइपर सेंसिटिव रिएक्शन यानी एलर्जी वगैरह भी हो सकती है और जीआईटी डिस्टर्ब वगैरह यानी मैदा वगैरह भी ख़राब होता है। तो ये इसके मशहूर side Effects थे। आइए देखते हैं किन किन पेशेंट में इसको बहुत एहतियात से इस्तेमाल करना चाहिए। दो तरह के पेशेंट, एक जिनका जिगर ख़राब हो और दूसरे जिनको किडनी का मसला हो यानी उनकी किडनी सही तौर पे काम ना करें, तो उनमें इसका इस्तेमाल बहुत एहतियात से करना चाहिए। और इसको इस्तेमाल करने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर से रुजू करें और फिर इसका इस्तेमाल करें। आइए अब इसके ड्रग इंटरेक्शन देखते हैं कि किन किन मेडिसिन के साथ इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। सबसे पहले एंटीकोआगुलेंट ड्रग्स, वो ड्रग्स जो खून को पतला करती हैं उनके के साथ इसको इस्तेमाल मत करें, मसलन एस्प्रिन वगैरह। इसके अलावा एलोप्यूरिनॉल मेडिसन, वो मेडिसन जो यूरिक एसिड के लिए इस्तेमाल होती हैं उनमें इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, यानी उनके साथ इसको मिला के इस्तेमाल ना करें। इसके अलावा कॉन्ट्रासेप्टिव मेडिसन, वो मेडिसन जो कि वक्फे के लिए इस्तेमाल होती हैं औरतों में, उनमें इसका इस्तेमाल मत करें। इसके अलावा मेथोट्रेक्सेट, उसके साथ भी इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जो औरतें प्रेग्नेंट होती हैं उनमें भी इसका इस्तेमाल मत करें। अब इसकी कॉन्ट्रा इंडिकेशन देखते हैं कि किन किन पेशेंट में इसका इस्तेमाल मत करें। वो पेशेंट जिनको इससे एलर्जी है या पेनिसिलिन से एलर्जी होती है उनमें इसका इस्तेमाल बिल्कुल मत करें। आइए अब इसकी स्टोरेज को देखते हैं। इसको हमेशा रूम टेम्परेचर के ऊपर स्टोर करना चाहिए। बच्चों की पहुंच से दूर रखें और इसको इस्तेमाल करने से पहले हमेशा इसकी एक्सपायरी डेट को देखें, फिर बाद में इस्तेमाल करें। इसके जो मशहूर ब्रांड हैं उसमें amoxiclav, Augmentin, Calamox वगैरह है। ये इसके मशहूर ब्रांड हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो please subscribe and like my channel. अल्लाह हाफिज़।